हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं सिरोही जिले के भारचा में IOCL की पाइपलाइन से तेल चोरी होने का मामला सामने आया है मामले की जानकारी मिलने पर IOCL कमपनी है चीफ ओपरेशन मैनेजर कमल कुमार, ओपरेशन मैनेजर अभिशेक बंसल सहित अधिकारी मौकी पर पहुँचे तथा घटना की जानकारी रोहिडा पुलिस को दी सूचना विलते ही रोईडा थना अधिकारी हनवन सिंग भाटी मैजापता मौके पर पहुँचे तथा मामले की जानकारी लेकर जाज पड़ताल शुरू की सूत्रों के हवाले से पता चला कि पाइपलाइन से तेल चूरी होने का मामला पिछले लंबे समय से चल रहा था कमपनी के आला अधिकारी को मामले की जानकारी मिली तो अधिकारी मौके पर पहुँचे तथा कारवाय की गई जागरूप टिविगले रोहिडा से हितेश माली की रिपोट